साथियों चुनाव नजदीक है सरगर्मिया तेज हैं और 11 तारिक का चुनाव है हम हैं मौझूद बिलासपुर कस्वे में यहां से प्रत्याशी हैं सुदेश नागर जी भारतियंता पाइटी की जो कुक्की नागर की पत्नी हैं सुदेश नागर जी पहले भी कस्वे की चैर्मेन रह चुकी हैं तो यहां पर एक भारतियंता पाइटी की संचालन समीती की बैठक का योजन किया गया है जिसमें यहां पर पिरभारी हैं योगंदर चौदरी जी हैं मंडलत धक्ष हैं जगदीप नागर जी के लावा भारतिय क्या तयारियां हैं आपकी बैठक जह हुई उसमें क्यान दिशान इंपर्देश दिए गया कारफ़करताओं सबसे पहले मैं व्लासपुर कस्वे की जनता को साधवा देता हूं जो समर्थन हमारे प्रित्याशन को मिल रहा है अभूते पुर समर्थन यहां जनता के द्वारा मिल रहा है जो और हमारे प्रत्याजी हैं उस समर्थन को देखते हुए सब लोग परिशान हैं सब लोग हासिये पे हैं और उनका जो फ्रस्टेशन इस बात से नजर आता है अब वोखलाई हुए आज करेले में हर दिन की तरह जो हमारी नगर पंचात ब्रासपुर की संचालन समीसी की बैठक होती है उसे के निमीत हम सम लोग यां संचालन समीसी की बैठक को लेने के लिए बैठे हुए है इसमें आगामी जो कल और परसो की जो योजना है उनको विस्तार से चर्चा की जाएगा और मुस्क्राजी से लगे हुए है कुछ भाईयों की कुछ कारण करता हुए यदि शिकायत आई है यदि उनका उसमें कहीं सच्चा ही पाई गई तो पार्टी चुनाओं के अगले दिन उन पर एक्सल लेगी उनसे बात की जाएगी और उनको कारण बता हुए नो देखिए उक्की नागर जी बिलासपुन नगाय चुनाओं से पिरजन प्रिचंड महूमत से जीतंगे और आगामी कारिकरम को लेकर पिरबारी जी ने बताई दिया है और शैकारी समीती के चुनाओं में हम प्रिचंड जीत के साथ चुनाओं को जीते हैं ये जीत का सिलसल जारी रहेगा और हम प्रिचंड महूमत के साथ बहन सुदेश नागर को जिताएंगे राजु जी आप क्या कहेंगे क्या कहेंगे आप यह है जैसे अभी मारे भारी जी बता रहे थे यहां इस्थानिया जो केंड़ेट है जो प्रिच्ट्यासी यहां लड़ रहे हैं यह सब भी हम लोग सब यहां इकटे थे इतना भारी जंसमर्थन हर समाज का इनको मिल रहा है उसे देखते हुए हमें लग रहा है अब पूर्ण बहुमत से यह अच्छी बोटों से यहां से जीतेंगे और फिर सुदेश नागर जी नगर पंचाहित के अध्यक्ष बनेंगे बहुत टो बनेवाद